नमस्कार वेब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़र डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर पाकिस्तान ने बदला दाउद इबराहिम का ठिकाना भारत डोजियर से घबराये पाकिस्तान ने अंडरवर्ड डौन दाउद इबराहिम को सुरक्षित जगे पहुचा दिया है मीडिया रिपोर्ट्स पर कहा गया है कि दाउद को उसकी पत्नी एवं बेटी के साथ उत्तरी पाकिस्तान के मूरी इलाके में पहुचाया गया है दाउद के साथ उसके भाई अनिस इब्राहिम के परिवार को भी ले जाया गया गौर्टलवे की भारत दाउद के कराची में होने के पक्के सबूत पाकिस्तान को NSS करकी वारता में देने वाला था समझा जता है कि भारत के डोजियार से घबरा कर पाकिस्तान खूफिया एजेंसी ISI ने आनन फानन में दाउद और उसके परिवार को कराची से मूरी शिफ्ट किया है दाउद ने कराची के क्लिफ्टन में जियाउद दिन अस्पिताल के पास शिरिन जिन्ना कॉलनी में एक नया मकान खरीदा था ये जगप पूर्व प्रधानमंत्री बैंजिर भुट्टो के बेटे बिलावल जर्दारी भुट्टो के आवास के पास ही है केंडर सरकार में कॉंग्रेस अद्यक्ष सोनिया गांधी के जमाई राजा रोबट वाडरा को हवाई एड़ो पर तलाशी से मिली छूट का विशेश आधिकार वापस लेने का निर्णय किया है सरकारी सुत्रों ने बताये कि नागर विमानन सुरक्षा विउरो की ओर से अधिस उचना जारी की जा रही है और सभी हवाई एड़ो के पास भीजी जा रही है ग्रा मंत्राले ने नागर विमानन मंत्राले से दलाई लामा और वाडरा सही 33 श्रेणियों के लोगों की सूची की समिक्षा कर उसकी उजना पर आगे बनने को कहा हैं जिने देश के हवाई अड़ों पर तलाशी से छूट मिली हुई है स्वुर्ती राणी ने कहा कि राखूल ने हडपली किसानों की जमीन तो मैं राखूल से कहना चाहती हूँ कि मोधी जी नहीं जूटे तो राखूल है जिनने लहा कि किसानों की जमीन हडपली स्विधी ने कहा कि असी के दशक में जिस कमपनी के लिए किसानों की जमीन ली गई वहाना तो कमपनी खुली और नहीं लोगों को रोजगार मिला और किसानों पर बोलने वालों ने किसानों की जमीन राजिय उगांधी ट्रस्ट को दे दी स्मूति ने कहां कि अगर राहूल जी कहते है कि वो एक इंच भी जमीन किसी को नहीं देंगे इसका मतलब है कि वो कह रहे है कि सब कुछ वही लेंगे